हाई नमस्कार आज हम देखेंगे आप यह प्रिंटर के आपकी घर के प्रिंटर के यूज करके कैसे एक ही पेज के आगे और पीछे की तरफ प्रिंट कर सकते हैं जब हम वहाँ जाके कोई Xerox शॉप में नहीं तो प्रिंटर शॉप में यह करने के लिए पूछते हैं वह जो शॉप में ऑपरिटर जो रहता है वह Xerox मिशिन और प्रिंटर के हिसाब से कर लेता है वह घर में कैसे करना यह कोईशन आपको दे सकती है वह कैसे करना मैं आपको यह वीडियो के द्वारा बता देता हूँ तो पहले आपको क्या करना है आपको देमो देने के लिए मैं फेले पेपर मैं फ़र्ससेट बोल्क के लिक, इन सेकंड पेपर श्लाइड में यह लिख दिया तो अभी यह पूर सेटिंस करने के बाद आप Ctrl P प्रेस करें तो आपका Printer section open हो जाएगा Printer section open होने के बाद आप देख सेटे screen पर 1st side 1st पर पर है, 2nd side 2nd पर पर है तो इधर settings में, 2 तरफ options में Print on both sides, pages के नीचे एक option है Print on both sides, उसके उपर आप अगर click कर दिये तो आपको थोड़े options आ जाएंगे तो पूरे चार options रहते हैं, print one sided जो एक side पर print होने के लिए ये option को choose करना है ये वीडियो की उदेश ये है कि 2 side कैसे print कर सकते हैं वो आपको बताना तो इसमें 2 तरह के options है वो एक है कि short edge, long edge येके short edge येके long edge बोले तो side by side, जो अपनी text book जैसे रहती वैसा, एक page flip, आपका बाये तरफ एक page को flip कर दिये तो और एक side print जैसा आता, वो उस तरफ के print के लिए long edge short edge बोले तो, ये notebook रहते हैं, notepad जैसा आपन ये खाली-खाली बाते लिखते ने, तो do list वैसे लिखते है उसका paper कैसे रहता, आप नीचे की side से ऊपर करें तो, वो paper आता तो उस तरह के print के लिए, आपको short edge चूज करना है तो fourth option है, manual print on both sides, हम जो manually करते हैं ये तो तो इसलिए, वो fourth option automatically enable हो जाएगा, मैं आपको बता देता हूँ, कैसे करना है, पहले long edge देखते हैं long edge चूज करके, आपको print दे देना चाहिए, दे दिये तो आपको ये pop up आ जाता, pop up क्या बता रहा है कि आपको print दे देना है, और paper रखने के बाद, पहला print जब हो जाएगा, उसके बाद, आपको first step हो जाएगा, प्रिंट होके पहला side आ जाएगा, first step होने के बाद, आपका second step करना है, क्या है कि first step, first जो paper print के बाहर आया, उसको उसी तरह उटा के, उसका position change मत करके, उसको वैसे ही निकाल के नीचे try में रख देना, जहां आप paper बढ़ते हो, तो वैसे रख दिये तो second side भी automatically print हो जाएगा, आप अगर notice करें तो print हुआ paper नीचे रहता, और सफेद sheet उपर रहता, तो इस तरह आपका print हो जाएगा, अब हम side edge वाला देख लिए, तो इस तरह आप कर दिये तो print हो on shortage option को select करके, यह तरह की print देना है, अभी यह option select करने के बाद, आप अगर print दबा दिये तो, आपको options जादा change नहीं होंगे, वो आप देख सकते हैं, अभी मैं print on both sides के उपर click करता हूँ, click करने के बाद print दबा देता हूँ, print दबा दिये तो, मुझे पहले जो option आए, वो paper को सीधी, उसी तरह position change करें, बिना नीचे tray में रख देना, वो यह option आता है, तो दोनों का procedure सेम है, तो इस तरह आप दोनों side में print कर सकते हैं, आशा रखता हूँ कि आपको यह video पसंद आया होगा, फिर मिलते हैं